1916 में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई थी। महामना पंडित मदन मोहन मालवीय ने इस विश्वविद्यालय को दान के पैसे से बनवाया था। इस दौरान महामना देश के तमाम हिस्सों का भ्रमण कर लोगों से चंदा भी इकट्ठा किया था और इसी चंदे के पैसे से उन्होंने इस विश्वविद्यालय का निर्माण कराया था। इस दौरान उन्हें कई बार लोगों के घर से निराश भी लौटना पड़ा। ऐसा ही एक मशहूर किस्सा हैदराबाद के निजाम से जुड़ा है।
अब निजाम वाला तो पंडित मदन मोहन सभी जानते हैं कि पंडित मदन मोहन मालवीय ने भीख मांग करके इस विश्वविद्यालय की स्थापना की, सरकार से कोई पैसा नहीं लिया। वो सबसे बड़े भिखारी माने जाते थे, उनको भिखारियों को राजकुमार कहा जाता था और उनको भीख मांगने में अपने लिए वो भीख मांगा नहीं, उन्होंने विश्वविद्यालय के लिए भीख मांगा। वो निजाम के पास गए थे, निजाम से उन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय के लिए धन की याचना की। निजाम ने उनको उनको अपमानित किया और उनको अपमान करने के संदर्भ में अपना जो है जो जूता था उनको दे दिया। पंडित मदन मोहन मालवीय इतने उदारमना थे, इतने सहिष्णु थे, इतने उनको किसी बात के, चूंकि विश्वविद्यालय की स्थापना का सवाल था, उन्होंने अहंकार मुक्त अपना जीवन शुरू किया, किसी प्रकार का ईगो मुक्त जीवन वह शुरू किया। वो उस, उस जूते को लेके काशी आए, काशी में उन्होंने प्रदर्शनी लगा दी। हल्ला ये वो निजाम को पता चला कि उनका जूता प्रदर्शनी में नीलाम किया जा रहा है। अंत में पंडित मदन मोहन मालवीय को बुलाया और उन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए धन भर किया। तो पंडित मदन मोहन मालवीय काशी हिंदू विश्वविद्यालय के निर्माण में कट्टर थे, जिद्दी थे और किसी प्रकार की भावनाओं से मुक्त थे। उन्हें कहीं से भी जमीन मिले, धन मिले, विद्वान मिले, शिक्षा मिले, उसको ग्रहण करने में उन्होंने उन्होंने कभी संकुचाने का काम नहीं किया। और इसीलिए विश्वविद्यालय सौ एक सौ आठ वर्षों बाद भी आज भी महान से महानतम बना हुआ है और विश्वविद्यालय से निकले हुए छात्र देश के निर्माण में अपनी भूमिका का निर्वाह कर रहे हैं।